कि हम किस तरफ जा रहे हैं और कितनी स्पीड में जा रहे हैं। आपको पता लगेगा, ऐसा नहीं कि नहीं लगेगा। हमारी स्पीड क्या है, चल रहे हैं हम। यहां से शुरू कीजिए, वेदर हम चल भी रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, चल रहे हैं तो सही मार्ग पर चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, अपने आप सोचो। और सही मार्ग पर चल रहे हैं तो किस स्पीड में चल रहे हैं।
अब हम लोगों में से कितनों को ये याद है? हर व्यक्ति अपने अपने दिल पर हाथ रख के सोचे कि मां ने ये मैसेज दिया, हम लोगों ने उस समय सुना, लेकिन जो विकास ने कहा कि उसको बार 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 सुनने की गरज है। हमारे आपकी प्रॉब्लम यही रहती है कि हम उस टच से दूर हो जाते हैं, उस कनेक्शन से हम लोग कहीं ना कहीं चूक जाते हैं। नहीं तो ये जो छोटा सा मैसेज है, अगर वो हम अपने जीवन में उतार लें तो बहुत आसान हो जाएगा। केवल सुनना है बार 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 बार, उससे क्या होता है? तो एक बार RISHI ANGIRA के एक बहुत ही होनहार, ब्राइट, लायक शिष्य थे उद्यान। साधना करते, सेवा करते, परंतु कहीं पर जाकर के एक छोटी सी अड़चन उसके जीवन में आ गई कि उसने ये सोचने का मार्ग पकड़ लिया कि अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। धीरे धीरे करके प्रॉब्लम नहीं है का मतलब है कि अब मैं पहुंच रहा हूं, अब मैं कुछ हो गया हूं। थोड़ा सा ईगो, घमंड, आप जो भी बोलिए, तो धीरे धीरे करके वो व्यक्ति, वो शिष्य सत्संग से थोड़ा थोड़ा दूर होने लगा। तो गुरुजी को अच्छा नहीं लगा, तो क्या किया उन्होंने, एक बार उसके वहां पहुंच गए और जा करके शांति से बैठ गए। ठंडी के दिन थे और वहां पर अंगीठी जल रही थी।
तो गुरुजी ने क्या किया, वो चिमटा लिया और एक कोयले को वहां से हटा दिया। तो जब वहां से कोयले को हटाया तो it was shining bright, धकधकता कोयला था, जलता हुआ। उद्यान ने देखा कि गुरुजी ने ये क्या किया, ठीक है, तो धकधक का कोयला था, थोड़ा सा अलग कर दिया। अब उसमें से जो आग हो रही थी, उसमें से जो शाइन आ रही थी, 2 मिनट 5 मिनट हुई तो धीरे धीरे क्या होने लगा कि उस जलते हुए कोयले पर राख आने लगी। राख आने लगी तो उसकी जो चमक थी वो धीरे धीरे कम होने लगी। कम होने लगी तो उद्यान ने क्या किया, तुरंत गए और उस कोयले के टुकड़े को चिमटे से वापस अंगीठी के वहां डाल दिया, यानी दूसरे जहां कोयले जल रहे थे वहां पर डाल करके बैठ गया। गुरुजी ने उस तरफ देखा, उसकी तरफ देख करके मुस्कुराए, कहा कुछ नहीं, केवल मुस्कुराए और कहा कल सत्संग पे मिलते हैं। केवल इतना ही कहा, कल सत्संग पे मिलते हैं। शिष्य होशियार था, सत्संग किया हुआ था, समझ गया कि गुरुजी बिना बोले मुझे ये इशारा दे रहे हैं कि तेरे में पावर है, तेज है, लेकिन अगर तू अलग हो गया, सत्संग से विमुख हो गया, तेरे को अलग वातावरण मिलने लगा, तो तेरी जो चमक है धीरे धीरे उस पर राखड़ आ जाएगी और चमक खत्म हो जाएगी। जैसे तूने उस कोयले के टुकड़े को वापस अंगीठी के ऊपर डाल दिया, अंगीठी में डाल दिया, जहां दूसरी आग जल रही है, दूसरे कोयले जल रहे हैं, उसको वो कनेक्शन मिल गया। जैसे ही वो उसको कनेक्शन मिल गया, उसको वापस वो चमक प्राप्त हो गई। वैसे ही गुरुजी आज बिना बोले मुझे एक मैसेज दे गए कि कल सत्संग पे मिलते हैं। हमको भी इतना ही करना है। पूज्य मां ने जो मैसेज दिया ना, उनको बार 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 बार, अब इस बार भी मैसेज मिलेगा, जरूर मिलेगा। तो उस मैसेज को अगर हम बार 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 पढ़ें, सुने, पथ प्रदर्शिका को बार बार पढ़ें, तो क्या होगा? We will be connected, सत्संग होगा। वातावरण एवं संग हमारे व्यवहार विचारों को नियंत्रित करते हैं। जैसा जैसा हम सोचेंगे, जिसके हम कनेक्शन में रहेंगे, जिससे हम कनेक्टेड रहेंगे, उसी व्यक्ति या उसी वातावरण का हम पर प्रभाव पड़ेगा। वेरी सिंपल, उसमें कुछ बड़ी बात नहीं है, जानते सब है, लेकिन ये जो चीज है, जैसा संग वैसा रंग, इससे बचना बहुत मुश्किल है।
हम कहते हैं ना, हम तो सीरियल ऐसे ही देखते, कुछ खास हमको उसमें ऐसे कुछ खास नहीं होता। लेकिन आप लिख के रख लो, धीरे धीरे जो ज्यादा सीरियल देखते हैं ना, जो ज्यादा पार्टीज करते हैं ना, जो ज्यादा वैसे संग में रहते हैं ना, धीरे धीरे करके उनके जीवन के अंदर वो उतर जाता है।